Hello friends, welcome to INDIANSTUDY. INDIANSTUDY पर आपका स्वागत है। दोस्तों, कल आप सभी लोग जानते हैं मैंने आप लोगों के लिए वीडियो प्रोवाइड करवाई थी जिसमें हिंदी को मैंने टॉपिक वाइज स्टार्ट किया है, यानी कि हिंदी के जितने भी चैप्टर आपके UPSI में आने हैं पूरे मैं आपको कंप्लीट करवाऊंगा। और सबसे पहले मैंने आपको वर्णमाला की एक वीडियो प्रोवाइड करवाई, पहले डिस्क्रिप्टिव वे में पढ़ा दिया, अब मैं आपको बहुविकल्पीय प्रश्न की तरह पढ़ा रहा हूँ और हर छोटे से छोटा पॉइंट जो है वो इस वीडियो में कवर किया जाएगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। मैं आपसे कह रहा हूं कि आप वर्णमाला केवल मेरे से पढ़ करके देख लीजिए और बहुविकल्पीय प्रश्न के दौरान मैं आपको पढ़ाऊंगा। अगर आपको कुछ चीज़ समझ में ना आए ना तो मेरे साथ आप बोलना, क्योंकि मैं इतने अच्छे तरीके से हर चीज़ को एक्सप्लेन कर दूंगा कि आपके सारे डाउट जो हैं वो वीडियो में ही दूर हो जाएंगे, ठीक है। और मैं अनअकैडमी पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहा हूँ, स्पेशल क्लास ऑर्गेनाइज कर रहा हूँ डेली सुबह ग्यारह बजे। अगर आप उस क्लास में ऐड होना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, जो अगले दिन की जो क्लास होगी तो उस, वहाँ पर आ जाइएगा। अब कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिन्होंने अनअकैडमी को अभी तक डाउनलोड नहीं किया, तो आपको क्लास अनलॉक करना पड़ेगी। अनलॉक कोड की जगह अपने चैनल का नाम INDIANSTUDY अप्लाई कीजिएगा तो क्लास जो है वो अनलॉक हो जाएगी, ठीक है। अब कल जाते जाते मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था कि भैया री जो होता है उसका उच्चारण स्थान क्या होता है, तो आप लोगों ने जो आंसर दिया वो बिल्कुल ठीक दिया सर, री का जो उच्चारण स्थान होता है वो होता है आपका मूर्धन्य, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर आपका चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि इनमें से कौन सा आगत स्वर है। पहले तो आप ये जान लो कि आगत स्वर होते कौन से हैं, तभी तो आप बता पाओगे कि आगत स्वर होते क्या हैं। देखो सबसे पहले जानो आगत स्वर, जैसे हम पहले चिकित्सक को चिकित्सक बोलते थे, डॉक्टर को क्या बोलते थे, डॉक्टर को हम चिकित्सक बोलते थे। लेकिन जब हमारे देश में बाहरी लोगों का आगमन हुआ तो उन्होंने डॉक्टर को क्या पुकारा, डॉक्टर पुकारा। तो ये जो आ, ये आपको ये दिख रहा है ना, इसको बोलते हैं आ, मतलब इस तरीके का अर्धचंद्र बिंदु बोलते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पर ये अर्धचंद्र बिंदु कहलाता है। यहाँ पर जो आपका ये वर्ड है तो इसको हमने अंग्रेजी भाषा से लिया है, अंग्रेजी भाषा से लिया है। अब जब अर-, अरबी फारसियों का आगमन हुआ तो अपन बोलते थे बाजार, क्या बोलते थे, बाजार। तो उनने बोला बाजार, क्या बोला उन्हें, बाजार। यहाँ पर नीचे नुक्ता लगा दिया, नुक्ता लगा दिया, जैसे का के नीचे नुक्ता लगा दो, खा के नीचे नुक्ता लगा दो, गा के नीचे नुक्ता लगा दो, ये नुक्ते लगा दे गए कौन, अरबी फारसी लोग। तो ऐसे शब्द जो बाहर की भाषा के हैं लेकिन हिंदी में स्वीकार कर लिए गए हैं, उन शब्दों को सर हम आगत, आगत शब्द कहते हैं या आगत स्वर कहते हैं। समझ में आ गई। तो देखो ये सब तो हमारे हिंदी वर्णमाला में मौजूद हैं, यही तो नहीं है, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर इसकी जगह हम ये लिख देते तो ये आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाता।
अब पूरा टॉपिक क्लियर होगा। अब कोई भी आपका क्वेश्चन आ जाए आप तुरंत में आंसर दे दोगे, इसलिए तो बोल रहा हूं कि हर चीज आपको अच्छे से क्लियर करता चलूंगा, बस आप लोग साथ दे दो, वीडियो को लाइक और शेयर कर दो। केवल 500 लाइक का टारगेट रखता हूं, अगर वीडियो अच्छी लगी ना तो 500 लाइक तक पहुंचा देना। अब जब आपको ये 500 लाइक तक पहुंचाने लगोगे तो फिर नेक्स्ट टारगेट दूंगा, लेकिन अभी आप ये टारगेट कंप्लीट करो। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि निम्नलिखित में से किसका उच्चारण जीवा के अग्रभाग से नहीं होता है, जल्दी बताओ। देखो मैंने आपको बताया कि जीवा के आधार पर स्वर तीन प्रकार के होते हैं, अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। अग्र स्वर में आता है छोटा ई, छोटी ई, बड़ी ई, ए, आई और रे से ऋषि। अब देखो ये तो आ गई, छोटी ई आ गई, बड़ी ई आ गई, ए आ गए, आई आते हैं और ऋषि आती है री वाली, ठीक है, लेकिन यही तो नहीं आता है, तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सर। इसका उच्चारण कहाँ से होता है सर? इसका उच्चारण जीवा के पश्च भाग से होता है, अग्रभाग से नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कंठ और ओष्ठ ध्वनि आपको बताना है, कौन से कंठ और ओष्ठ से उच्चारित होने वाले वर्ण हैं। क्वेश्चन नंबर 24, जल्दी बताइए, जो कंठ और ओष्ठ ओष्ठ से उच्चारित होते हैं तो कौन से वर्ण हैं? तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा ओ और औ। क्या? ओ और औ, ये कंठ और ओष्ठ से उच्चारित होते हैं। दूसरा option correct. Next question, ओम, जो आप इस प्रकार से लिखते हैं ओम, इसका ये किस स्वर का उच्चारण है? ओम जो है वो किस स्वर का उच्चारण है? मैंने आपको बताया था स्वर तीन प्रकार के होते हैं सर, कौन कौन से सर? आपने पढ़ाया था मूल स्वर, जिनको हम ह्रस्व स्वर भी कहते हैं और उनको ही हम लघु स्वर कहते हैं, तो पहला तो आपका ठीक है। दूसरा दीर्घ स्वर होता है, तीसरा लुप्त स्वर होता है। तो जो ओम होता है ना, ये लुप्त स्वर का उदाहरण है। अब सर लुप्त स्वर हम किसको बोलेंगे? लुप्त स्वर ऐसे स्वर होते हैं जिनको हम खींच के बोलते हैं, जैसे राम, क्या राम, यहाँ पर जो राम जो है ना, इसमें इस तरीके की मात्रा जुड़ जाती है, ठीक है, तो जिनको हम खींच के बोलते हैं उनको हम क्या कहते हैं? लुप्त स्वर बोलते हैं, जैसे ओम, तो ये लुप्त स्वर का उदाहरण होगा सर, ठीक है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से अर्धचंद्र बिंदु वाला शब्द कौन सा है? अर्धचंद्र बिंदु वाला शब्द, अब देखो इसमें तो पूरी चंद्र बिंदु है, इसमें भी पूरी चंद्र बिंदु है, इसमें भी है, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, डॉक्टर ही तो बचा है, पहला ऑप्शन करेक्ट। और ध्यान रखना ये सारे क्वेश्चंस किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, वो भी यूपी यूपी में ही, इस बात को ध्यान रखना। बहुत अच्छे से प्रैक्टिस होगी, बस साथ दे दो, बाकी मेरे ऊपर छोड़ दो, मैं आपको सारी चीज प्रोवाइड करवा दूंगा। और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल का पीडीएफ के लिए, वहां पर मैं आपको बिल्कुल free of cost PDF provide करवाऊंगा। कौन स्वर नहीं है? छोटा आ हैगा, छोटा उ होगा, ए है, बा। सर बा तो व्यंजन है, ये तो पावर में आता है, पा फा बा बा बा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये ये क्या होगा सर, ये आपका व्यंजन है, स्वर नहीं है। अभी तो मैं स्वर पढ़ा रहा हूं, व्यंजन पे तो आई नहीं हूं, तो इसलिए ये व्यंजन का उदाहरण है। वर्णमाला किसे कहते हैं? सर पहले ही दिन पढ़ाया था आपने और पहले ही वीडियो में पढ़ाया था कि वर्णों के सुव्यवस्थित समूह को या व्यवस्थित समूह को ही हम वर्णमाला कहते हैं। तो सर चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा आपका। बिल्कुल सिंपल आपको हर चीज लगेगी अगर आप मेरी वीडियो एक एक करके देख रहे हैं, बिल्कुल लाइन बाय लाइन देखते चलो, हर चीज आपको बिल्कुल आ, आसान लगने लगेगी। इनमें से ओ का उच्चारण स्थान कौन सा है? ओ का उच्चारण स्थान जल्दी बताओ, ओ का उच्चारण स्थान कौन सा है? देखो ओ का जो उच्चारण स्थान है, है ना, तो ये कंठ और ओष्ठ से होता है। अभी हाल ही तो आपने देखा था, कंठ और ओष्ठ से होता है ओ का उच्चारण स्थान, यानी कि चौथा ऑप्शन यहाँ पर जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। स्वर ध्वनि के प्रकार हैं, स्वर ध्वनि के प्रकार हैं, जल्दी बताओ, यानी कि स्वर के कितने प्रकार होते हैं? तो अभी हाल ही मैंने आपको बताया स्वर सर तीन प्रकार के होते हैं। दीर्घ, पहला तो आपका ह्रस्व स्वर, ह्रस्व स्वर को ही लघु स्वर कहते हैं और इसी को ही मूल स्वर कहते हैं। दूसरा होता है दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर दो प्रकार के होते हैं, मूल दीर्घ स्वर और संयुक्त स्वर। ये आपका लास्ट होता है लुप्त स्वर, ठीक है। तो ये तीनों जो हैं वो स्वर ध्वनि के प्रकार हैं। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा संवृत स्वर है बताओ, मैंने आपको बताया था कौन सा संवृत स्वर है, ये आपको पूछा है। अब देखो संवृत स्वर मैंने आपको बताया था जिनको बोलने में मुंह से कम वायु निकलती है या मुंह मुंह जो है कम खुलता है, उसको हम क्या कहते हैं, संवृत स्वर कहते हैं। ये मुखाकृति के आधार पर होते हैं स्वर चार प्रकार के, संवृत, विवृत, अर्धसंवृत और अर्धविवृत। अब संवृत स्वर में हमने सर कौन कौन से बताए थे? सर आपने छोटी ई बताया था, ये संवृत स्वर में है। बड़ी ई आपने बताया था संवृत स्वर में है। छोटा ऊ बताया था और बड़ा ऊ बताया था और लास्ट में री भी बता दिया था आपने। ये सभी संवृत स्वर के उदाहरण हैं। अब देखो छोटा ई, इसमें से आपको देखना है कौन सा संवृत स्वर है। अब देखो कहाँ पर आपको दिख रहा है इन सभी में से, सर छोटा ई तो दिख रहा है हमको, बस यही तो आपका संवृत स्वर है और बाकी ये कहलाते हैं, इनको भी याद कर लो। एक पंत पांच काम करवा रहा, देखो पांच क्वेश्चंस निकल गए, निकल गए कि नहीं निकल गए? इसलिए कह रहा हूं वीडियो को एंड तक देखना, तभी आपको बहुत ज्यादा प्रॉफिट मिलेगा। हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से होते हैं? मैंने आपको बताया अयोगवाह दो वर्ण होते हैं, एक तो होता है आहा खाली जिसको हम अनुस्वर कहते हैं, सर क्या कहते हैं, अनुस्वर कहते हैं, और एक होता है अंग की बिंदी, ठीक है, आ, नहीं सॉरी, अंग की बिंदी को कहते हैं हम अनुस्वर, ठीक है। यहाँ पर मैं रेस कर दूंगा, थोड़ा सा थोड़ा सा रेस कर दे रहा हूं। अंग की बिंदी को कहते हैं हम अनुस्वर, ठीक है, और यहाँ पर मैंने ये अंग की बिंदु को कहते हैं हम अनुस्वर, इसको बोलते हैं विसर्ग। क्या बोलते हैं? विसर्ग। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ये अयोगवाह के उदाहरण होंगे, ठीक है। और स्वर और व्यंजन के बीच की कड़ी को हम क्या कहते हैं सर, अयोगवाह कहते हैं। ये भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, बताओ पढ़ा चुका हूँ कि नहीं पढ़ा चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इनमें से कौन स्वर नहीं है, ये हमसे पूछा है, इनमें से कौन स्वर नहीं है। अब देखो छोटा आ है, छोटा उ है, ए है, या, ये तो चा वर्ग में आता है, चा छा जा जा या, तो ये तो चा वर्ग का व्यंजन है, ये तो स्वर नहीं है सर। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। टेंशन नहीं लो, व्यंजन पढ़ाऊंगा, सब चीज समझ में आएंगी। और इसको हम अनुनासिक व्यंजन कहते हैं क्योंकि नाक और मुंह दोनों से बोला जाता है। बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना, सब समझाऊंगा। व्यंजन पे आने दो, पहले स्वर चल रहा है अभी। मौखिक भाषा का मूल आधार क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, मौखिक भाषा का मूल आधार क्या है? तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा सर? मौखिक भाषा का जो मूल आधार है उसको कहते हैं हम ध्वनि। क्या कहते हैं सर? ध्वनि कहते हैं। तो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक है सर, मौखिक भाषा के मूल आधार को हम ध्वनि कहते हैं। लिखित भाषा की लघुत्तम इकाई क्या है? लिखित भाषा की लघुत्तम इकाई क्या है? मौखिक की है ध्वनि और लिखित भाषा की जो लघुत्तम इकाई है वो है आपकी वर्ण। ध्यान रखना दोनों में डिफरेंस। मौखिक भाषा की लघुत्तम इकाई वो है आपकी ध्वनि और लिखित भाषा की लघुत्तम इकाई है आपकी वर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिन स्वरों के उच्चारण में दो मात्रा का समय लगता है या ह्रस्व से दुगना समय लगता है उनको क्या कहते हैं? जल्दी बताओ, उनको हम क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, जिन स्वरों के उच्चारण में दो मात्रा का समय लगता है या ह्रस्व से दुगना समय लगता है उनको हम गुरु कहते हैं। टेंशन नहीं लो, ये गुरु क्या होता है जब छंद पढ़ाऊंगा आपको बताऊंगा। अभी अब पूरा मुझे डिस्क्रिप्टिव वे में आपको मात्रा ये सारी चीज़ें बताने पड़ेंगी, इसलिए आप अभी याद कर लो इसको, ठीक है। सिर्फ एक क्वेश्चन, जिन स्वरों के उच्चारण में तीन मात्रा का समय लगता है या ह्रस्व से तिगुना समय लगता है उसको हम क्या कहते हैं सर? उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं हम लुप्त। क्या बोलते हैं? लुप्त, यानी कि पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा स्वर का वर्गीकरण नहीं है? लुप्त स्वर होता है सर, ह्रस्व स्वर होता है सर, संयुक्त स्वर होता है सर, द्वैत, द्वैत तो व्यंजन होता है सर, तो ये तो किसका स्वर का प्रकार नहीं है सर। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर किसे कहते हैं? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, जल्दी बताओ स्वर कहते कैसे हैं? मैंने आपको बताया था पहले ही दिन, स्वर वो होते हैं जिनको बोलने के लिए हमको व्यंजन की आवश्यकता नहीं होती है और जो स्वतंत्र इकाई होती है जिनको बोलने के लिए किसी की आवश्यकता नहीं होती है, बिना किसी बाधा के उनको हम बोल सकते हैं, उनको स्वर कहते हैं। जबकि व्यंजन को बोलने के लिए स्वरों की आवश्यकता होती है। जैसे बोलो का, का एक व्यंजन है, अब इसमें देखो का का वर्ण विच्छेद करो, आ इसमें स्वर जो है वो छुपा हुआ है, लेकिन स्वर को बोलने के लिए आवश्यकता नहीं होती है किसी की भी, बिना किसी बाधा के बोल सकते हैं, ठीक है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा जिनका उच्चारण बिना अवरोध अथवा विघ्न बाधा के होता है उनको हम स्वर कहते हैं। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चारण के आधार पर बड़ा आ, उच्चारण के स्थान पर बड़ा आ कहां से बोला जाता है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी, बड़ा आ का उच्चारण हम कहां से करते हैं? बड़ा आ, तो इसका उच्चारण सर हम कंठ से करते हैं। कहां से करते हैं? कंठ से। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा? करेक्ट होगा। हिंदी शब्दकोश में आ, अंग से अंगूर और आहा खाली किस वर्ण के साथ आता है? जल्दी बताइए किस वर्ण के साथ आता है? क्वेश्चन नंबर 41। तो ये किस वर्ण के साथ आता है? ये छोटा आ के साथ आता है सर। किसके साथ आता है? छोटा आ के साथ, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। और लास्ट क्वेश्चन से आपका कि हिंदी भाषा में वह ध्वनि कौन सी हैं जो स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जाती हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जो स्वतंत्र रूप से हम बोल सकते हैं और लिख सकते हैं उन ध्वनियों को बताना है। तो भैया ये स्वर जो आपका वर्णमाला के अंतर्गत जो स्वर है उससे इतने ही क्वेश्चंस बन सकते हैं। और ये हो गया आपका समाप्त, स्वर हो गया आपका पूरा समाप्त। कल से आपके जो क्वेश्चंस मिलेंगे वो व्यंजन वाले क्वेश्चंस मिलेंगे और सबको समझाता हुआ चलूंगा। वीडियो में मजा आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे आपको ऐसी वीडियो मिलने वाली हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।